नीतीश कुमार के गढ़ में जाकर चिराग पासवान अब हुंकार भरेंगे और इस बात का संदेश देंगे कि राजगीर और नालंदा पर सिर्फ नीतीश कुमार का हक या कब्जा नहीं है। आप समझिएगा इस बात को, नीतीश कुमार के नालंदा को अब चिराग पासवान अपना गढ़ बनाना चाहते हैं और इसीलिए आज से जो लोजपा रामविलास का प्रशिक्षण शिविर होने वाला है वो राजगीर में हो रहा है। चौबीस सितंबर तक ये प्रशिक्षण शिविर चलेगा और इस प्रशिक्षण शिविर में क्या क्या होगा ये जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। कहा जा रहा है कि चिराग पासवान को बिहार का मुख्यमंत्री कैसे बनाया जाए, उस प्रशिक्षण शिविर में इस बात की चर्चा की जाएगी। उस प्रशिक्षण शिविर में इस बात की चर्चा की जाएगी कि कैसे चिराग पासवान को बिहार का सबसे बड़ा नेता बना दिया जाए। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस जगह को प्रशिक्षण शिविर के लिए चुना गया है वो किसी और का नहीं बल्कि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का गढ़ है। वो गढ़ जिसको लेकर नीतीश कुमार अपने आप में बहुत कॉन्फिडेंट फील करते हैं। नीतीश कुमार के लिए कहा जाता है कि जब भी उनको कोई चिंतन करना होता है तो वो राजगीर जाते हैं, लेकिन चिराग पासवान अपनी पार्टी के प्रशिक्षण शिविर के लिए राजगीर को चुनते हैं और वहीं पर इस बात का डिस्कशन अगले दो दिनों तक होता रहेगा कि कैसे चिराग पासवान को बिहार की राजनीति में एकदम सही तरीके से फिट कर दिया जाए। बहरहाल इस वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। ये वीडियो रैपिडो ऐप के द्वारा प्रायोजित है। अब पटना में कहीं भी कम पैसों में जल्दी पहुंचना है तो आपको रैपिडो ऐप डाउनलोड करना है। आपको अगर पाटलिपुत्रा से राजा बाजार जाना है तो मात्र छह रुपए प्रति किलोमीटर में आप जा सकते हैं। अगर आपको महेंद्रू से बाजार समिति या फिर राजेंद्र नगर से महेंद्रू जाना है तो मात्र बीस रुपए में आप जा सकते हैं। साथ ही बोरिंग रोड से पाटलिपुत्रा मात्र उन्नीस रुपए में आप पहुंच सकते हैं और कुमरार से अशोक राजपथ मात्र छह रुपया प्रति किलोमीटर में आप पहुंच सकते हैं। इसके अलावा पटना के सारे रूट्स पर रैपिडो की बाइक चल रही है। आपको बस प्ले स्टोर पर जाकर रैपिडो का ऐप डाउनलोड करना है और उसके बाद बहुत ही कम पैसों में आपको वहां पर राइड मिल जाएगी। बहरहाल लौटते हैं चिराग पासवान पर। चिराग पासवान जिस तरीके से नीतीश कुमार का मुखालफत करते हैं, हर वक्त नीतीश कुमार से बगावत के सुर में बात करते हैं, उससे लगता है कि अगर नीतीश कुमार के लिए कोई अगर दिक्कत खड़ा कर सकता है तो वो चिराग पासवान ही है। उसके बाद आप ये खबर जानते हैं कि चिराग पासवान और भाजपा की बातचीत चल रही है। भाजपा एकदम शिद्दत से ये चाहती है कि चिराग पासवान अब उनकी पार्टी में आ जाए। कहा जाता है कि देखिए पितृपक्ष के बाद, पितृपक्ष बीत रहा है, उसके बाद चिराग पासवान को केंद्र में मंत्री पद दे दिया जाएगा और सारी बातचीत पूरी हो गई है। और उसके बाद अब ये खबर आती है कि प्रशिक्षण शिविर का जो शुरुआत है वो राजगीर से होगा और अगले दो दिनों तक प्रशिक्षण शिविर लोजपा रामविलास का राजगीर में चलेगा। इसका अगर आप मायना निकालेंगे तो आप समझ सकते हैं कि चिराग पासवान नीतीश जी के गढ़ में जाकर उनको बर्बाद करने की तैयारी करने वाले हैं। चिराग पासवान का जो प्रशिक्षण शिविर है उसमें कई बातों पर चर्चा होने वाली है। उसमें इस बात पर चर्चा होने वाली है कि कैसे चिराग पासवान को बिहार भर में प्रोजेक्ट किया जाए। चिराग पासवान का बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट वाला फॉर्मूला जो है उस पर भी चर्चा होगी। वहां पर बुलाए गए सारे जो कार्यकर्ता हैं, सारे नेता हैं, सारे पदाधिकारी हैं, उनको बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट से रूबरू करवाया जाएगा। और चिराग पासवान जानबूझकर ये सब कर रहे हैं ताकि चिराग पासवान का जो रौला है वो फिर से आ सके और चिराग पासवान नीतीश कुमार के सामने सीना तान कर खड़े हो सके। इस प्रशिक्षण शिविर में सारे नेताओं को आमंत्रण दिया गया है, महिलाओं को बुलाया गया है और इसी प्रशिक्षण शिविर में इस बात पर चर्चा होगी, इसकी रणनीति बनाई जाएगी कि दो हज़ार चौबीस और दो हज़ार पच्चीस का चुनाव लोजपा रामविलास चिराग पासवान के नेतृत्व में कैसे लड़ेगी। चिराग पासवान के पिता के गुजर जाने के बाद जो हुआ है वो आपको पता है, उसके बाद जो बिहार में राजनीतिक घटनाक्रम घटी है वो भी आपको पता है। महागठबंधन में जदयू और राजद के तहत सरकार चल रही है और जो भाजपा एक वक्त चिराग पासवान को ठुकरा चुकी थी नीतीश जी के प्यार में, आज वही भाजपा चिराग पासवान को अपनाना चाहती है, क्योंकि चिराग पासवान वो युवा चेहरे हैं जिसको सारे लोग एक साथ स्वीकार करते हैं। चिराग पासवान ये बात जानते भी हैं, लेकिन देखिए चिराग पासवान नरम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। अब चिराग पासवान Rajgir में प्रशिक्षण शिविर लगा रहे हैं और उसी प्रशिक्षण शिविर में इस बात की चर्चा होगी कि आगे की रणनीति क्या होगी, चिराग पासवान को कैसे प्रोजेक्ट किया जाएगा, भाजपा के साथ अगर गठबंधन होता है तो उस पर काम कैसे होगा, और इन सारी बातों का जो कंक्लूजन है वो वहीं Rajgir से निकलेगा। और Rajgir को लेकर हमने अभी एक रिपोर्ट पढ़ा कि अगर नालंदा की बात करें तो नालंदा भर में साढ़े पांच लाख पासवान और पिछड़े अति पिछड़ों का वोट है और चिराग पासवान भी उस वोट में सेंधमारी करना चाहते हैं, इसीलिए प्रशिक्षण शिविर Rajgir में लगाया गया है। बहरहाल नीतीश कुमार के गढ़ में घुसकर उनको चैलेंज करने का चिराग पासवान का यह तरीका लोग एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं, ये तो भविष्य के गर्भ में है। लेकिन अगर चिराग पासवान अपने नेताओं को, अपने लोगों को वहां एकजुट कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं लोजपा रामविलास बिहार में और मजबूत हो जाएगी। बाकी कोई अपडेट आएगा तो आपको हम इत्तला करेंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।